हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टू माई चानल दिससे अंजली तूबे अपने फ्रंट हेयर को साइट पार्टिशन क्या अगर आप चाहें तो मिडिल पार्टिशन भी कर सकते हैं बट मैंने आपे साइट पार्टिशन के अपने कानों तक का एक साइट का हेयर मैं अलग कर लूँगी जैसे आप देख रहें अच्छे से पहले सबसे पहली बात है कि बालों में बिलकूल भी टैंगल ना पार्टिशन करना औरा अपने कानों तक के हेर को एक साइट नहीं इस तरcken ऐसे बात ओद आपको फ्रंट हेर लेका है तो चुस्ट करना है और फिर से लेना है और उपर हेर में ट्विस्ट करते रहना है और इसी तरीके से आगे के हेर में ट्विस्ट करते हुए आपको पीछे तक लेकर जाना है इस तरीके से कुछ और इसके बाद यहाँ पर हम सिक्यूर करेंगे सिक्यूर करने के लिए सबसे पहले मैंने यह क्योंकि इस तरह के सब्सक्राइब तो अच्छा नहीं लगेगा इसके लिए मैं यहां से थोड़ा लूज कर दूंगी अपने हेर को जैसे आप याप देखेंगे कि मैं लूज करूँगी इस तरह की तो थोड़ा लूज करूँगी तो देखने में अच्छा लगता है सो यहां पर मैं लूज कर दूँगी और यहां पर टिक टैक पीन मैं यूज कर रही हूँ इस तरीके से मैं इपनी हैर को सिक्योर कर लूँगी और यह काफी क्विक है काफी जटपट की हो जाएगा तो कोई ताम ज़म जादा नहीं है काफी अच्छा देखने में भी लगता है लुक काफी अच्छा आता इसका सो आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है और मैंने आपके सामने फटा-फट जल्दी से कर लिया नेक्स्ट मुझे साइड पार्टिसन में भी करना था बट मैं वहां नहीं करूंगी दूसरे साइड में क्योंकि मुझे यही एक ही साइड ज्यादा अच्छा लग रहा है यहां पर मैं डबल पिंच सा से क्योर कर लूँगी क्योंकि मैं बन-बन आऊंगी इसके लिए यहां पर मैं कुछ भी नहीं करूंगी इसको ऐसे ओपए नहीं छोड़ दूँगी यह सड़नली मेरा मूड हुआ पर मैं सोचके बैटिक कि दोनों साइड ही करूंगी बट अभी मुझे ऐसे अच्छा लग रहा है तो मैं ऐसी छोड़ूंगी यहां पर मैं कुछ भी नहीं स अपने हेर को गोल-गोल कर रही हूं कोई खास बन नहीं बना रही है आप देख सकते हैं बस मैं राउंड राउंड कर रही हूं और यहां पर मैं टक करके इस तरह के से यू पिन होता है जिसे यू पिन कहते हैं जुडा पिन कहते हैं मार्केट में काफी इजली से मिल जाएगा या फिर जो मार्केट में नहीं है तो वो उनलाइन है तो आप उनलाइन भी ले सकते तो मैं अब पूरे अपने हेर को सेक्योर करूंगी यूपिन के हेल्प से इस तरीके से कुछ और उपर से भी नीचे से भी राइट और लेफ्ट स चारों तरप से सारे तरप से इसको सिक्योर करना होता है बहुत जुरूरी और इसे लगाने के लिए क्या करना होता है आपको थोड़े हेर जो आपने बन बनाया उसमें से और थोड़े हेर जो आपके स्केल्प में हेरे उसे उन दुनों को लेकर लगाना होता है इसे आपका पूजा में यह कर रही हूँ कि मुझे साड़ी सर पर लेना रहेगा तो उपन हेर नहीं इचा लगे कर इसके लिए मैंने सुचा कि मैं बंद बनाऊंगी तो मेरा पूरा दिन काफी अच्छे से चला था तो यह काफी अच्छे से आप कर सकते हैं किसी भी पूजा में फटा फट कर सकते हैं यहां नॉर्मली भी आप कर सकते हैं किसी पार्टी में गए अगर आपको उपन हेर नहीं करना है तो इस तरीके से बंद कर सकते हैं और यूपिन इस तरीके से लगाना रहता है यूपिन गया यहां पर मैं यह कंपल सरी है जैसे आपके उपर अगर आपके पास है तो लगाओ वरना कोई बहुत ज़रूरी नहीं है मेरे पास था और मैं लगाना चाहती थी इसके लिए मैंने यह नेट का है मैंने उसे यूज कर लिया अपने जोड़े के उपर वो भी बराबर आया नहीं है क्योंकि मेरा बाल इसमें नहीं आया मेरा थोड़ा बड़ा बना हुआ है just hair length के according होता है तो मेरा hair length है इसके लिए मैंने फिर भी लगा लिया है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है मुझे तो especially बहुत अच्छा लग रहा है और मैं पूरे दिन ऐसी थी तो आप लोगों को मेरा ये hair style आप लोगों को पसंद आया हो अगर आप लोगों को पसंद आता है तो मेरे चानल को subscribe करें मेरे वीडियो को लाइक करें comment नाउन करके जरूर बतेगा आप लोगों कैसा लग और share जरूर से करिएगा बाई बाई and take care guys